हेलो फ्रेंस मैं हूँ शिल्पी और फूद्स और फ्लेवर्स इन हिंदी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंस आज हम बनाएंगे ब्रेट कटोरी चाट आम तोर पर जो कटोरियां कटोरी चाट में बनाई जाती हैं वे मैदे से बनती हैं चोकि तलने में काफी टाइम लेती हैं आज में जो कटोरियां बनाऊगी वो ब्रेट की होंगी और जिनको वो हम बेक करेंगे और वो बहुत जल्दी बन जाती हैं फिर हम इन कटोरियां को thirds कि बनाने के लिए सबसे पहले हम कटोरिया कब बनाएंगे इसके लिए मैं यहाँ पर एक bread का पीस लूँगी और बेलर से इसको इस तरह से चारो तरफ से बेल लूँगी ध्यान रही कि यह हर तरफ से एक सार बेला हो मैंने यहाँ पर sandwich bread का यूज किया है जो कि regular bread से थोड़ी बड़ी होती है जिससे कि हमें बड़ी साइज की कटोरिया मिले अब मैं इसकी उपर एक बाॉल रखूंगी और चाको की सहाथा से इस तरह से इसको गोल काट लूँगी अब इस तरह से मैं और बाकी सारे ब्रेट पीसे काट लूँगी अब मैं एक मफिन ट्रेल लूँगी जिसको कि मैंने पहले से oil से grease किया हुआ है और इसमें bread को इस तरह से दबा दूँगी जिसे कि एक cup या बाउल का आकार ले ले इस तरह से मैं बागी bread slices को भी muffin tray में लगा लूँगी और अब मैं इनको अंदर से थोड़े सी तेल से grease कर दूगी और आए अब हम इन कटोरियों को बेक करते है इसके लिए मैंने यहाँ oven को 350 degree Fahrenheit यह 180 degree centigrade पर preheat किया हुआ है अब हम इन bread cups को 15-18 मिनिट तक या फिर जब तक यह सुनहरे और क्रिस्पना हो जाए तक बेक करेंगे और आए जब तक कटोरिया भेक हो रही है हम स्टफिंग तयार करते हैं इसके लिए एक बाउल में हम आदा कप महीन कटा खीरा लेंगे इसमें आदा कप उबला हुआ और महीन कटा हुआ आलू डालेंगे आदा कप frozen corn's लेंगे मैंने यहाँ पर corn's को 30 seconds के लिए microwave कर लिया था एक चौथाई कप महीन कटी और बीजे निकले टमाटर डालेंगे एक चौथाई कप महीन कटा प्यास थोड़ा सा चाट मसाला थोड़ा सा काला नमक और थोड़ी सी धनिये की चटनी डालेंगे और इसके साथ ही हम इसमें थोड़ी सी मीठी चटनी भी डालेंगे इन चटनीों की रेसिपी आप मेरे चानल पर देख सकते हैं और अब हम इस स्टफिंग को अच्छे से मिला लेंगे अब चाहे तो इसमें महीन कटी हरी विर्श भी डाल सकते हैं स्टफिंग तयार है, और अम घू रख्याँगे, और आई तो प्रिट क चापने च्टो न को कसे करतीो, आप सबस्क शली होते हैं कि करने जहल देख सकते हैं, और आई कटोरी चाट बनाते हैं, इसके लिए मैं दो कटोरियों को सर्विंग ट्रे में रखोंगी और चाट बनाऊगी कटोरी चाट बनाने के लिए हमको कुछ और समान की भी आवशकता होगी इसके लिए यहाँ पर मेरे पास एक चौताई कब दई है जिसको मैंने नमक और शक्कर मिलाकर अच्छे से पेट लिया है यहाँ पर हम इस धनिय की चट्नी और मीठी चट्नी का भी यूज करेंगे जिनकी रेसिपी आप मेरे चानल पर देख सकते है इसके साथ ही हम यहाँ पर महीन कटा हरा धनिया थोड़ी से सेव चाट मसाला और सबजियों का मिक्षर का भी यूज करेंगे तो सबसे पहले मैं यहाँ कटोरियों में अच्छी मात्रा में वेजी मिक्षर डालूंगी इस पर थोड़ा सा दही डालेंगे थोड़ी सी हरी चेक्नी थोड़ी मीठी चेक्नी कुछ सेफ थोड़ी सी धनिया की पत्ती और चाट मसाला डालेंगे इन काटोरियों में वेरेशन्स लाने के लिए आप इन काटोरियों में आलू चाट, भेलपूरी, प्रूट चाट या चना चाट भी भर सकती हैं काटोरी चाट सर्फ करने के लिए तयार है आप इनको पार्टी में बनाए, गेट्टो के दर्स में बनाए, यह सबको बहुत ही पसंद आती है आशा करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चानल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को साथ शेयर करें अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ अब तक के लिए टेक केर और बाबाई